पैसा गाओं का लूट लिया है वो भी महच केवल साल भर के अंदर प्रधान बने हुए एक चोटी बिरादरी समझ करके केवल मुझे प्रताडित किया जा रहा है बिना पैसे का मैं प्रधान बना हूँ मेरा कुछ खर्च नहीं हुआ है अच्छे एक आरोप यह है कि आप ठाकुरों ब्रामडों को गाली देता आपके अच्छे वाला क्या खेल है सब कहते हैं कि डरा देते हैं सीस्टी को लेके यह कहिए प्रधान जी का पहला अंक है और आज हमारे लपेटे में है निदुला के प्रधान पती अनिल कुमार जी बहुत बहुत स्वागर था आपका दिलंकादेन.com पर पहला सवाल ही आपके उपर तमाम भरष्टा चार के आरोप लगें वह भी महच केवल साल भर के अंदर प्रधान बने हुए क्या जवाब देंगे आप सर इसमें जवाब मेरा यह है कि मैंने जितने कार्म कराएं हैं अपने ग्राम सभा में हर का मेरे पास लेखा जोखा है मेरे उपर डेढ़ करोड का यह लोग विलेम लगाते हैं डेढ़ करो यह लोग जैसे एक छोटी बिरादरी समझ करके केवल मुझे प्रतारित किया जा रहा है मेरे सारे काम का लेखा जो का मेरे पाडिवाद का क्या है जातिवाद का ये खेले सर कि यहां 20 साल पहले पंडी जी प्रधान थे उनके कारेकिया पेच्छ में मेरे इस एक साल के कारेकिया पेच्छ में आप जो है जाज कर सकते हैं एक घर घर में जहां जहां मैंने काम कराए हैं जहां मैंने चक्रोड बनवाई है जहां मैंने कितना काम उसके बाद हूं पाइप गिरवाया सीमेंट बेंच गिरवाई चार कच्छी सड़क फिकवाई मैंने चार मैंने खणजे बनवाई दो इंटर लाकिंग करवाई है एक इंटर लाकिंग का भी मटेरियल गिरा हुआ बर साथ के कारण नहीं हो पाया है सरकारी आवाज कितने दिया सरकारी आवाज कम 38 चले गया है तो पैसा लेके सब आवाज भी रहा है और फिर उसका चार बार उसी को दिखाके उसकी मरमत दिखाके चार बार उसी खड़ंजे के उपर लाकों रुपए निकाल लिया गया यह गमन का एक सबसे बड़ा रोप आपके उपर लगाए चार मेरे पास उसकी वीडियो है और किसी भी क्लेम किसी को भी क्लेम लगाने से पहले यह प्रूफ होना चाहिए इस टेटमेंट में एक बार अगर एक ही डेट पर हो गया एक ही काम में चार बार पैसा निकला होगा तो इसमें भी होगा अच्छे बताए डेट करोड का रोप है आप कह रहे हैं कि आपके आपके पास केवल साट लाक रुपए काम करने के लिया हैं हाँ सर मैं आपको यह कैसे डेट करोड का दावा कैसे ठोग रहे हैं यह डेट करोड का दावा यह बेबुनियादी दावा है इनका आप देखिए लास्ट के प्रिष्ट पे लिखा हुआ है टोटल क्रेडिट बाइस लाक निन्यानवे हजार चार सो तैंटीस रुपए और 23,99,500 तो यह आपके काम का एक साल में लेखा जहार है यह हमारा राजवित्त का है और मेरे केंद्र वित्त का भी देख लीजए सर मेरे केंद्र में जो लेखा जो आस्ट के प्रिष्ट पर इस पर भी आ जाये सर यह देखिए सर इसका भी जो क्रेडिट है टोटल क्रेडिट 21,68,795 आगे बढ़ते हैं आप कह रहे हैं कि साट लाक रुपया डेर्ड करोड का आपके ओपर अरूप लगाया जा रहा है तो यह बे बुनियात वो कहते हैं हमारे पास पेपर से वह हाई को जा रहे हैं तो सर वो जाए मुझे उसकी चिंता नहीं न्यायाल सब के लिए हैं किसी को सजाद देने से पहले उसकी भी पूछी जाती है बात चीते पूछी जाती है कि भी आप गलत है नहीं मैं मुझे है अगर मैं गलत हूँ और सबसे बड़ा सवाल यह रहा है कापके गाव में अम्रीज सरोवर बन रहा है उसे आपने पट्टा कर दिया साहब को प्रधान जी ने गुमराह कर दिया और उसके बाद पट्टा करवा दिया गया अच्छे यह बताए सर आप sdm महोदे कोई पढ़े लिखे आदमी हैं पढ़े लिखके sdm महोदे बने हैं इलेक्शन से नहीं आये हैं तो मैं उनको गुमराह कर दूंगा कह रहा है कि द्हमकी चमकी देके क्रिमिनल टाइप के लोग हैं यह लोग यह हमसे पैसे की मांग करते हैं कि मैं कुछ दच्छना देता रहूं तो यह खुस रहेंगे और नहीं तो विरोध है मेरे ग्राम सभा मैंने जितने काम करा है आप चल के जन जन से पूच सकते हैं आप हाँ अच् इसके पास कलोनी दी है किसी भी एक पात्र आदमी से आप पूच सकते हैं मैंने खुले आम कहां किसी को चमणी मत देना 38 कालोनी आपने दी हैं एक रुपए उसमें आपने लिया नहीं ना एक दम पूरा एक दम काउंफिडेंस है कोई अगर झूट को भी कह देगा कि यहां परदान ने लिया है तो मैं मंजूर है मुझे जो सजाज कहेंगे आप मंजूर की दिश्टी कोर्ट से यह जो आपका गाउं है पूरे प्रताब पूर में सबसे बड़ा गाउं है अगर आप किलो मीटर में लें और इस तरीके से काम काई तो इतने बड़े गाउं को संभाल बिना पैसे का मैं पुर्धान बना हूं मेरा कुछ खर्च नहीं हुआ है अच्छे बताइए सारी जातियों ने आपको वोट दिया था सब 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 कारोप यह है कि आप ठाकुरों ब्रामणों को गाली देता आपका यह सब यह देखिए यह परसनली अपने अपनी लड़ दो आपका इए मरे पूछ सकते हैं हम लोग यहां मरे सांथी प्रियाजमी हम लोग हमारा एक एक यह अफ आज यार एक कभी ठाने में नहीं हमारे नाम से कोई कंपलेंड गई हैं न हमारे खिलाप किसी ने कंपलेंड दिया है इतने सुलज है आदमी हैं लोग सब से बड़ा पेर 30 साल पहले बना हूँ खणाया उस खण जी की खणरें कि कर चार बर पैसा निकाला गेया है उस खणरें कि मरंब्मत में कर रहा था इस अप्ले केसं पर ध्यान दीजिए है इस पर लिखा हुआ है राकेस पांडे है कि पुत्र ब्रहम्देव पांडे फैरे पुस्ती से पर जयस्ति इतने दिन से वो खलंजा पुराना खलंजा था जब मैं उसकी मरम्मत कराने लगा तो इन्हों ने कहा कि यह मेरी भूमधरी है मैं इसको नहीं बनने दूंगा इन्हों ने टेक्टर सु जुतवाया उस समय इसे लडाई चले उसी समय से यह मेरे पीछे पड़े हु हैं बड़ा सवाल उठता है सिक्षा को लेके आपके गाओं में तीन प्राइमरी स्कूल है अब वहां कहा जाता है कि आपके विद्याले में टीचर्स टाइम से नहीं आते हैं दूसरे किसी विद्याले में मिड्डे मील की समस्या बताई जा रही है तर इसी तमाम तरह की जो पल लाके रक लिया जाता है सयसरे मन्डे को फल देना है कि आम बैज 통वार को बिद्या जाता है बडल बदल बदल के दिया जाता है सीज़नी के थाप से इस समय के amen चल रहा है उस समय आम की बाहर थी आम आम चल रहा था इस तरीके से फल हर हर सवर को वंवार को दिया जाता है तो थेलब आ कि यह वारदा करते हैं कि आपको जाड से बादा कि अब चांट से कुई डर नहीं है क्योंकि मेरे पूरा लेखा जोखा है मैंने जितना पैसा निकाला है मेरे कारेकाल का एक एक पाई-पाई का हिसाब मैं दे सकता हूँ आपको कोई डर नहीं है मतलब है जाच भाई अगर गलत में रहूंगा तो मुझे सजा भी मिलनी चाहिए अब आखरी सवाल ये कि पांच साल बाद जब हम फिर नहां दोबारा रेपूर्टिंग करने आएंगे तो पांच साल में क्या कुछ बदला हुआ नजारा देखने को मि मिलेगा प्रतापपुर की सबसे बड़े गाउं में यहां सर बहुत बढ़ा नजारा मिलेगा मेरी मेरी यह है कि मैं मैं सोच रहूं इतना काम करवा दूंकि मैं मानियम मुख्यमंत्री जी से आवार्ड मुझे मिले मैं मैंने यह संकल्प लिया हुआ है और उस संकल्प में बस यह केवल उसमें इनका मतलब ही है कि मेरे कहने स्काम करें लोग को कैपचर कंट्रोल करना चाहते हैं की केपचर और आप किसी कषबD नहीं है नाय मैं किसी February किसी से लड़ाई नहीं मैं जातिवात से उठके काम कर रहा हूं कोई कह नहीं सकता कि हाँ यह आदमी जातिवात द्वेश रखता है ऐसी कोई बात नहीं सरके तो दोस्तों आप निदुला के प्रधान प्रती अनिल खुमार जी को सुन रहे थे जिनसे मैंने तमाम सवालात करे सवालों की जो फैरिस थी, वो काफी लंबी थी, काफी जटिल भी थी, इनको उबर भरस्टाचार के अरोप लगे हैं, बरस्टाचार पे उन्हों ने जवाब दिया मिड़े मील के बारे में हमने बात किया सिक्षा वे उस्ता के बारे में बात किया सड़कों के जंजाल के बारे में बात किया तमाम सवालों के जवाब विड़ों ने बहुत ही बेबाकी से और सहस्ता के साथ दिया है इस दमाम खबरे में आपके भीश लाते रहेंगे, हम गाओं में आते रहेंगे, गाओं की कहानी दिखाते रहेंगे, इन सड़कों कहते हैं कि बात बेबात में अपनी ही बात कहता है, मेरे अंदर मेरा एक छोड़ा सा सहर रहता है, तो ऐसी छोड़ी सहरों की कहानी हम आपके पीश लाते रहेंगे और हम कोशिज करेंगे कि उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री योगिया जल से जल उत्रप्रदेश के जितने गाउं हैं सब कुछ में तब्दील करें कि जब गाउं बदलेगा तभी हमारा समाज बदलेगा तभी हमारा देश आगे बढ़ेगा बने रहें हमारे साथ देखते रहें मेरा नाम हाकास है और आप देख रहें दिलंकाधन.com सुक्रिया